Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में यूपी b.ed के लिए हिंदी के 50 क्वेश्चंस लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि अभी UPPCS की वैकेंसी आई है और अगर आप इस लॉकडाउन में कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो अनअकैडमी आप लोगों के लिए UPPCS के लिए फाउंडेशन कोर्स लेकर के आया है। ठीक है, तो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो एक बार ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। और अगर आप इस कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं तो मैं आप लोगों के लिए कोड दे दे रहा हूँ, UP exams, UPEXAMS10, ये आपका कोड है। यहाँ से आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा कोर्स को एनरोल करने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने कि कामायनी के रचनाकार कौन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा, और ये क्वेश्चन यूपी पुलिस कांस्टेबल में लगातार 3 बार पूछा गया। तो कामायनी के रचनाकार है जयशंकर प्रसाद, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी पानी होना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? पानी पानी होना इस मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा अत्यंत लज्जित होना, यानी कि इस क्वेश्चन का भी पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, दया सागर किस प्रकार का शब्द है? जल्दी बता दीजिए, दया सागर किस प्रकार का शब्द है? तो दया सागर जो है वो एक प्रकार का यौगिक शब्द है, यानी कि दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा, इस बात को ध्यान रखना, जो वीडियो आपको 4 बजे मिलती थी डेली, अब वही वीडियो आपको 3 बजे मिला करेगी डेली। ठीक है, तो 4 बजे वाली वीडियो को मैंने 3 बजे शिफ्ट कर दिया है। ठीक है, क्योंकि कई बच्चे के कमेंट आ रहे थे कि अगर आप 3 बजे ला सकते हैं ये वीडियो तो 3 बजे ले आइए, बहुत ही अच्छा रहेगा। तो इसलिए मैंने अब 3 बजे अपलोड करना शुरू कर दिया है इस वीडियो को, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, आप लोग कंफ्यूज नहीं होना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 54, कल्पना से अधिक के लिए एक शब्द क्या होगा? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? कल्पना, कल्पनातीत, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अप उपसर्ग से निर्मित नहीं है? यानी कि ऐसा कौन सा शब्द है जिसमें अप उपसर्ग नहीं है? देखो, अपवाद में है, अपकृति में है, अपक्रम में है, अधिगम में नहीं है अप उपसर्ग, यानी कि दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, निम्नलिखित में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? 4 आपके ऑप्शंस दिए हैं, इसमें शुद्ध वर्तनी वाला आपको शब्द बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा आपका अनुग्रहित, यानी कि चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ब्रज भाषा हिंदी की किस भाषा की उपभाषा है? जल्दी बता दीजिए, ब्रज भाषा हिंदी की किस उपभाषा की प्रसिद्ध बोली है? या ये क्वेश्चन है, जल्दी बता दीजिए। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? पश्चिमी हिंदी, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा? दूसरा ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अन्य भाव किस प्रकार का समास है? अन्य से अभाव या अन्य ना होना, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? कारक चिन्ह आ गया तो यहाँ पर तत्पुरुष समास हो जाएगा। पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। पंचवटी किस प्रकार का समास है? पंचवटी किस प्रकार का समास है? पहला पद अगर संख्यावाचक है तो दिग्गु समास होगा। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निष्फल किस प्रकार की संधि है? निः प्लस फल इसका संधि विच्छेद होगा और निष्फल जो है वो एक प्रकार की विसर्ग संधि है। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरोह शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? आरोह शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो आरोह शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या हो जाएगा? अवरोह। पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि लंबोदर किस प्रकार का शब्द है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा योगरूढ़। और यहाँ पर समास कौन सा होगा? बहुव्रीहि समास, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि गणेश जी लंबा उदर जिसका कौन है? गणेश जी, और वहां पर बहुव्रीहि समास होता है। चूहे का बच्चा विल नहीं खोदता, इसका अर्थ क्या है? ये एक प्रकार की लोकोक्ति है, तो सही सही आंसर हो जाएगा जन्मजात कार बदल नहीं सकता, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि जो वस्तु, व्यक्ति या परिस्थिति स्थायी भाव को जागृत करती है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहते हैं विभाव। क्या कहते हैं? विभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन के धर्माधर्म, इसका अगर आप समास विग्रह करेंगे तो समास विग्रह होगा धर्म और अधर्म, और जहां पर एक दूसरे के विपरीतार्थक शब्द आ जाते हैं वहां पर मोस्टली द्वंद्व समास होता है, यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। समझ रहे हैं? मोस्टली बोला, इस बात को ध्यान रखना, नहीं तो आप सोच लो कि ऐसा हर कहीं नहीं होता, हर कहीं नहीं होता, मैं खुद कह रहा हूँ। टीके का पर्यायवाची क्या होगा? जल्दी बता दीजिए, टीके का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो सही आंसर हो जाएगा ये सभी, भाषांतर, भास और विवृति, ये सभी टीका का पर्यायवाची हैं। उल्लू का तत्सम, एक बार और हो चुका ये क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। तो उल्लू का तत्सम हो जाएगा उल्लूक, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है? 68, कौन सी पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है? मालवी जो है ये पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा बादल का पर्यायवाची है? जल्दी बताइए बादल का पर्यायवाची कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 69, ये सभी जो हैं ये बादल के पर्यायवाची हैं, यानी कि चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। राहत का विलोम शब्द क्या होगा? राहत का विलोम शब्द क्या होगा?
राहत का विलोम शब्द, तो सही आंसर हो जाएगा प्रकोप, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सात सातत्य का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? सातत्य का विलोम शब्द क्या होगा? तो सही आंसर हो जाएगा असातत्य, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। सातत्य का विलोम शब्द हो जाएगा असातत्य। मछली का तत्सम क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एग्जाम में भी आ चुका है ये। मछली का तत्सम शब्द क्या होगा? तो मछली का तत्सम शब्द होगा मत्स्य, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा? दूसरा ऑप्शन। प्रतिहिंसा में कौन सा उपसर्ग प्रयोग हुआ है? प्रतिहिंसा में उपसर्ग बताना, उपसर्ग किसी भी शब्द के आगे लगाए जाते हैं, तो प्रतिहिंसा में प्रति उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। विद्या प्लस अर्थी किसका संधि विच्छेद है? आप सभी लोग जानते हैं कि विद्यार्थी का संधि विच्छेद है और विद्यार्थी में दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सन्मार्ग का समास विग्रह बताइए। सन्मार्ग का समास विग्रह बताइए कि समास विग्रह क्या होगा सन्मार्ग का। तो सन्मार्ग का समास विग्रह क्या हो जाएगा? सत है जो मार्ग, और जहां पर है जो की हिंदी निकलती है वहां कर्मधारय समास होता है, तो यहाँ पर कौन सा समास होगा? कर्मधारय। तो ये भी मैंने आपको बता दिया। जो बात हृदय में अच्छी तरह बैठ गई हो के लिए एक शब्द क्या होगा? तो आपका सही आंसर हो जाएगा हृदयंगम, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। हाथ मलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? सिंपल और इम्पोर्टेंट। तो हाथ मलना मुहावरे का सही अर्थ है पश्चाताप करना, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। तारे गिनना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तारे गिनना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? क्वेश्चन नंबर 78। तो तारे गिनना मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा चिंतित रहना, यानी कि दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव, सिंपल क्वेश्चंस। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव है रति, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। किस रस को रसराज कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। किस रस को रसराज कहा जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि श्रृंगार रस को ही हम रसराज कहते हैं, पहला ऑप्शन करेक्ट है। छपे किस प्रकार का छंद है? कई बार बता चुका हूं आपको लाइव वीडियो में। तो छपे जो है वो एक प्रकार का मात्रिक छंद है, पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा? पहला। स्कंदगुप्त किसकी नाट्यकृति है? जल्दी बताइए, स्कंदगुप्त किसकी नाट्यकृति है? तो स्कंदगुप्त किसकी नाट्यकृति है? जयशंकर प्रसाद की, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। कृष्ण अर्जुन युद्ध किसकी नाट्यकृति है? कृष्ण अर्जुन युद्ध किसकी नाट्यकृति है? तो सही आंसर हो जाएगा माखनलाल चतुर्वेदी, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। बादल राग किसकी लंबी कविता है? बादल राग किसकी लंबी कविता है? तो ये जो है निराला की लंबी कविता है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। पिचासी और छियासी, उक्त विकल्प का शुद्ध रूप का चयन कीजिए। इधर आजकल भ्रष्टाचार बहुत है, इसका आपको बिल्कुल शुद्ध रूप बताना है। तो शुद्ध रूप क्या हो जाएगा 85 का, 85 का सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक होगा, आजकल भ्रष्टाचार बहुत है, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। इसकी वास्तविकता कारण क्या है, इसकी वास्तविक कारण क्या है, तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, इसका वास्तविक कारण क्या है, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। मोर नाच रहा है, इस वाक्य में मोर क्या है, मोर नाच रहा है, इस वाक्य में मोर जो है वो एक जातिवाचक संज्ञा है। अगर मोर का कुछ नाम होता तो हम लिख देते कि ये एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है। जैसे कुत्ता चल रहा है तो ये एक जातिवाचक संज्ञा है। जैसे कुत्ते का नाम टॉमी, टॉमी चल रहा है तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गई, समझ रहे हैं? तो डिफरेंस समझ रहे हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेके तो में से कौन सा अशुद्ध शब्द है, अशुद्ध शब्द आपको बताना है। तो शताब्दी गलत तरीके से लिखा हुआ है, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कैसा व्यक्ति है जो अभी तक आया नहीं, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो यह जो है वह एक प्रकार का मिश्र वाक्य है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। व्याकरण के आचार के लिए एक शब्द क्या होगा, वाक्यांशों की एक शब्द, व्याकरण के आचार्य के लिए एक शब्द क्या होगा, तो हम उनको क्या बोलेंगे, व्याकरण, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। कुंती के पुत्र के लिए एक शब्द क्या होगा, कुंती के पुत्र के लिए एक शब्द, सही आंसर हो जाएगा कौतन्य, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आई प्रत्यय से बना है? क्वेश्चन नंबर 92, आई प्रत्यय, और प्रत्यय किसी भी शब्द के पीछे लगाए जाते हैं। भलाई जो है, भलाई में आई प्रत्यय आया है, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। मुहावरे का अर्थ बताइए, परेशान करना किस मुहावरे का अर्थ है? परेशान करना जो है वो किस मुहावरे का अर्थ है? सही आंसर हो जाएगा छक्के छुड़ाना, पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, यह किताब रमेश को दे दो, इस वाक्य में प्रयुक्त कारक विभक्ति कौन सी है? देखो को कारक चिन्ह आ रहा है, कर्ता ने कर्म को, तो आ गया कौन सा कर्म कारक होगा, चौथा ऑप्शन करेक्ट। चंद्रमुख किस शब्द, किस में प्रयुक्त समास है, यानी कि चंद्रमुख शब्द में कौन सा समास है? देखो चंद्र, चंद्र के समान मुख, और जहां के समान और है जो की जो हिंदी निकली ना, वह कर्मधारय समास होता, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। समास की वीडियो बनाई है, अगर आप समास की वीडियो जाकर के देखोगे ना तो सारी चीज बिल्कुल अच्छे से समझ में आने लगेंगी आपको। एक बार डालना यूट्यूब पे समास बाय Indian Study, तो सारी एक बार वीडियो देख लेना, 10 मिनट की वीडियो है, उसके बाद आपको समास में पूरी दुनिया में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको।
आकर्षण का विलोम शब्द आपको बताना है। आकर्षण का विलोम शब्द दूसरी बार हो रहा है ये क्वेश्चन, विकर्षण होगा। क्या होगा आकर्षण का विलोम शब्द? विकर्षण। बहुत तेज वर्षा हो रही है, इसमें प्राविशेषण कौन सा शब्द है? बहुत तेज वर्षा हो रही है, इसमें प्राविशेषण कौन सा शब्द है? बहुत जो है वो एक प्राविशेषण है। मध्यकाल में काव्य भाषा के रूप में सर्वाधिक प्रचलित बोली कौन सी थी? मध्यकाल में काव्य भाषा के रूप में सर्वाधिक प्रचलित बोली कौन सी थी? सही आंसर हो जाएगा आपका ब्रज भाषा। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। लास्ट दो क्वेश्चन और देखते हैं। धा का उच्चारण स्थान क्या है? धा का उच्चारण स्थान क्या है? क्वेश्चन नंबर 99। तो धा का उच्चारण स्थान हो जाएगा दंत। समझ रहे हैं, क्योंकि तावर्ग जो है वो दांत से बोला जाता है, दंत से। ता था दा धा ना, धा आ गया तो दंत होगा, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन, कुछ लड़कियां आ रही हैं, इस वाक्य में कौन सा विशेषण है? तो जल्दी से आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा, ठीक है। कुछ लड़कियां आ रही हैं, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आप लोगों के आंसर का वेट करूंगा। और साथ ही साथ आप लोग ये बताना कि 50 में से आपके कितने नंबर आए हैं, ठीक है। और अगर आप UPPCS की तैयारी करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में अनअकैडमी का लिंक दिया है, वहां पर जाके आप ज़रूर से एक बार चेक कीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोज़ आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।